आदमी हालात और कमसोरियों की मिट्टी से बना हुआ वो खिलोना है जिससे गलतियां होती रहती हैं। ये लाइने पढ़कर हमें ये सीख मिलती है कि हमें अपनी लाइफ में हालात और कमसोरियों से तूटना नहीं चाहिए जो हमें जिन्दगी जीने का एक सबग सिखाते हैं। और ये डायलॉग बॉलिवुट के दमदार कलाकार जितेंद्र द्वारा बोला गया है। जितेंद्र को भला कौन नहीं जानता होगा। इन्होंने बॉलिवुट इंडॉस्ट्री में लगभग तीन दशकों का वक्त गुजारा है। और फिल्मों में अपने दमदार प्रदर्शन से लाखो लोगों का मनरंजन किया है। इन्होंने दर्शकों को एक से बढ़कर एक हिट गाने दिये हैं। चाहे फिर बात हो नैनों में सपना जैसे गानों की या फिर ढल गया दिन हो गई शाम जैसे गानों की। इन्होंने अपने अभिने करियर में एक सफल मुकाम हासिल किया है। लेकिन आज हम आपको इनके बारे में नहीं बलकि इनकी संपत्ती सिरू बरू कराने वाले हैं। कि आखिर इतनी लक्जीरियस लाइफ जीने वाले अभिनेता जितेंद्र कितने करोड की संपत्ती के मालिक हैं और कितनी लक्जीरियस लाइफ जीना पसंद करते हैं तो चलिए जानते हैं आज की हमारी इस वीडियो के जरिये बॉलिवोट इंडोस्ट्री में अपने जबर्दस डांस और एक्टिंग के दम पर राज करने वाले अभिनेता जितेंद्र का जन 7 अप्रेल 1942 को अमरित सर में हुआ था और यहीं से इन्होंने अपनी शुरुवाती पढ़ाई पूरी की और फिर सिधार्थ कॉलेज से अपनी ग्रजुएशन कम्प्रीट की अगर बात करें इनके अभिनेक करियर के बारे में तो जितेंद्र अपने पिता के साथ जुलरी की सप्लाई के लिए इंडॉस्ट्री आया करते थे यहां इनकी मुलाकात film डिरेक्टर वी शान्ता राम से हुई और इसी तोरान डिरेक्टर वी शान्ता राम ने इन्हें फिल्म नव रंग के लिए कास्ट किया जितेंद्र की ये पहली फिल्म थी जिसके साथ इन्होंने बॉलिवुड इंडॉस्ट्री में डेब्यू किया था इसके बाद तो मानो जितेंद्र के करियर की गाड़ी बढ़ती चली गई एक से बढ़ करें काम्याब स्टेशन तक पहुँचती रही और इन्हें कई हिट फिल्मों में काम करने का मौका मिला जिसमें उलाद, हातिम ताई और आशा जैसी हिट फिल्में शामिल है इन्होंने अपने अभिने करियर में लगभग 200 से जादा फिल्मों में काम किया है जिन में से ज़ादतर फिल्में सूपर डूपर हिट साबित हुई है आपको बता दें कि इन्होंने शोभा कपूर से शादी की है जो बालाजी टेलेफिल्म्स की मैनेजिंग डिरेक्टर है और इस शादी से आज इनके दो बच्चे है लेकिन अगर बात करें इस दंदार अभिनेता की कुल संपत्ती की तो आपको बता दें कि फिल्मों में अपने दंदार अभिने से हर किसी का दिल जीतने वाले इस अभिनेता की कुल संपत्ती 290 करोड रुपे की है जहां अपने दौर के मशूर अभिनेता रहे जितेंद्र अपनी हर एक फिल्म के लिए 50 से 60 लाख रुपे चार्ज करते थे साथ ही एड़िटीजमेंट्स के लिए भी उस दौर में काफी अच्छी रकम दी जाती थी लेकिन वर्तमान में जितेंद्र आज टीवी और फिल्म निर्माता के साथ साथ बालाजी टेले फिल्म्स बालाजी मोशन पिक्चर और एल्टी एंटर्टेंडमेंट के चेर्मेन हैं जिससे ये करोडो रुपे कमाते हैं वही बात करें इनके आलिशान घर की तो आपको बता दें कि मुंबई जुहुस्थित इनका आलिशान घर है जिसकी कीमात 10 करोड रुपे बताई जाती है इसके अलावा इनका अपना पुष्टैनी घर भी है जिसकी कीमत 200 करोड रुपे बताई जाती है जिसमें जितेंद्र अपने परिवार के साथ रहते हैं वह अगर बात की जाएं इनके कार कलेक्शन की तो आपको ये बता दें कि इनके पास Audi Q7 और Mercedes S600 जैसी बहतरी इनकारे हैं जिनकी कीमत करोडों में आकी जाती है वैल तो क्या आपको भी मशूर कलाकार जितेंद्र की संपत्ती के बारे में जानकर हरानी हुई तो आप हमें अपनी राय कॉमेंट बॉक्स में कॉमेंट कर जरूर बताएं साथी ऐसी और तमाम इंटरस्ट्रिंग बातों को जानने के लिए आप हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें